नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं Shrikant Pratyush. अभी मैं Bihar Industries Association के दफ्तर में हूं और यहां पर सारे जो उद्योगपति थे बैठ करके Budget देख रहे थे। इस Budget में क्या है इनके लिए बात करके जानने की कोशिश करेंगे। इस Budget में क्या खास चीजें मिली हैं आपको?
इस Budget में सरकार ने काफ़ी घोषणाएं की हैं और जैसे आपको इनकम टैक्स में उन्होंने कहा है कि जो सीनियर सिटीज़न है उनको अपनी आयकर की विवरणी नहीं फाइल करनी होगी यदि उनकी पेंशन या ब्याज की आमदनी है, प्लस डिविडेंड पे भी एडवांस टैक्स बाद में देना होगा। उसके अलावा सरकार ने कस्टम ड्यूटी में भी काफ़ी चेंजेस कहा है कि जो भारत की जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है और स्पेशली जो लघु उद्योग, लघु और सूक्ष्म उद्योग एमएसएमई सेक्टर को सरकार प्रोत्साहन देना चाह रही है। उसके अलावा सरकार का जो फेसलेस जो पॉलिसी है उसको सरकार भी काफ़ी प्रमोट कर रही है।
आपको क्या लगा खास इस Budget में?
अभी डिटेल्स तो पूरे आए नहीं हैं, लेकिन लग रहा है कि इनकम टैक्स में कोई बदलाव नहीं किया गया है, जो थोड़ा डिसअपॉइंटिंग लग रहा है कॉमन सिटीज़न को। और कस्टम्स में बढ़ाया गया है जिसमें कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री को हेल्प मिलेगी, आ, लेकिन एमएसएमई ये सबको जो राहत देने का और बिहार को स्पेशल पैकेज देने की बात थी वो शायद नहीं हो पाया है। ये बिहार के लिए थोड़ा निराशाजनक है। धन्यवाद।
चलिए, तो क्या इस Budget में कुछ खास दिखा?
देखिए, इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर पर जोर दिया गया है और जैसे टैक्स में तो कोई बेनिफिट हुआ नहीं है, बट कम से कम कोविड पीरियड में एक डर ये भी था कि टैक्स में बढ़ा बढ़ाया जाएगा, वैसा भी नहीं बढ़ाया गया। बहुत सारे कंप्लायंसेस को ईज आउट किया गया है और थ्रस्ट ये रखा गया है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो, ताकि एमएसएमई और जो खास करके छोटे व्यापारी हैं, उद्योग, स्टार्टअप को अच्छा बैकअप दिया गया है। और सबसे बड़ी चीज़ है कि कंप्लायंसेस जो अनवांटेड बहुत ज़्यादा थे उसके हर्डल्स को दूर करके और मैन इंटरफेरेंस को हटाया गया है गवर्नमेंट कंप्लायंस में। That is very good.
सबसे खास बात आपको क्या लगी?
ये समग्र भारत को लेकर के जो Budget आया है इसने सागर में गागर भरने का काम किया है और बहुत ही संतुलित Budget है और विकासमुखी है। खासकर कोरोना संक्रमण के बाद जो देश को चाहिए था वो इस Budget में है। हमको लगता है इससे बेहतर संतुलित Budget नहीं हो सकता है।
क्या आपको, आपके लिए कुछ है इस Budget में?
ये बहुतों के लिए बहुत चीज़ है। सरकार ने रियलाइज़ किया है कि डेवलपमेंट बैंक की जो इन्होंने कमर्शलाइज कर दिया था वो उन्होंने री इंट्रोड्यूस किया है। ये एटीज़ का जो डेवलपमेंट होता था because of development bank होता था हिंदुस्तान का। अभी सारे बैंक कमर्शियल हो गए थे, so their approach was different. Now they have realised the fault and reintroducing the development bank. That's the biggest step taken by the government.
अच्छा, निराशा किसी बात को लेकर हुई कि नहीं? क्योंकि आप देखें पर्सनल टैक्स में कोई छूट वोट नहीं।
नहीं, निराशा का तो कोई प्रश्न ही नहीं है इसमें। हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कहीं कोविड टैक्स या कोविड सेस कुछ आएगा, तो उस तरह का कुछ नहीं आया और ये हम लोगों के लिए बहुत खुशी की बात है। ना कोई कैपिटल गेन में इजाफा हुआ हाँ, एक इंफ्रास्ट्रक्चर के फील्ड में जितना मेजर इन मतलब पुश किया गया है, this is a landmark budget in that context. बहुत बड़ा पुश है इसको। इसकी तुलना आप ग्रेट डिप्रेशन के बाद जो अमेरिका में Budget आया था उससे आप कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर पे पुश दिया किया गया है and it's it will have a good impact in coming years.
क्या था इस Budget में जो खास लगा आप?
सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काफ़ी पैसा गवर्नमेंट ने दिया है, इंक्लूडिंग हेल्थ, एजुकेशन और अर्बनाइजेशन की तरफ गवर्नमेंट का काफ़ी ध्यान है। तो अर्बनाइजेशन होने से एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा और पैसा तो अल्टीमेटली शहरों में ही बनना है। तो ये गवर्नमेंट का इसमें ध्यान है। तो काफ़ी गवर्नमेंट ने अर्बनाइजेशन के तरफ, पॉल्यूशन, मेट्रो, बसेस के तरफ, बसेस का इंफ्रास्ट्रक्चर के तरफ काफ़ी अच्छा एलोकेशन किया है और साथ साथ एमएसएमई में एलोकेशन डबल कर दिया गवर्नमेंट ने, मोर देन डबल है। तो एमएसएमई को भी बूस्ट मिलना चाहिए इस Budget के माध्यम से।
तो लगता है कि जो बिहार के उद्योगपति हैं वो संतुष्ट हैं और कह रहे हैं कि Budget संतोषजनक है। हालांकि इसमें बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसकी उम्मीद लगाए हुए लोग बैठे थे, वो छूट मिली नहीं है, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर जोर दिया गया है इस Budget में उसको लेकर काफ़ी आसान्वित हैं। क्या बिहार को कुछ मिला?
ये बिहार के लिए अलग से तो कुछ नहीं मिला, वो अभी घोषणा नहीं हुई, लेकिन जो हम लोगों का फोकस एमएसएमई है उस पर जरूर काम होगा, चूंकि Budget को दुगना किया गया है। तो ये तो पक्का हो गया कि एमएसएमई क्षेत्र को लाभ मिलेगा। तो एमएसएमई क्षेत्र को जब पूरे देश को लाभ मिलेगा तो बिहार को भी उसका लाभ मिलेगा।
और कोई खास बात? इस
एग्रीकल्चर पर काफ़ी ध्यान दिया गया है, उसमें ऐसी है कि किसानों की आय दुगनी हो, और बिजली के क्षेत्र में भी ध्यान दिया गया है कि उसमें पीपीपी मोड पर काम हो, इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान दिया गया है, वरिष्ठ नागरिकों पचहत्तर साल से ऊपर को अब टैक्स नहीं भरना है। इस बार पहली बार डिजिटल Budget पेश किया गया, और तो इसलिए ओवरऑल माना जाए कि ये Budget अच्छा है और बिहार को उसका लाभ जरूर मिलेगा।
तो आप देख रहे हैं ये थे Bihar Industries Association से जुड़े हुए कारोबारी उद्योगपति और इनका मानना है कि जो Budget है संतुलित है और इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफ़ी जोर दिया गया है और उसका लाभ बिहार को भी मिलेगा। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन सिटी पोस्ट के लिए बहुत मायने रखता है।